अस्सलामुअलैकुम, आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ ज़रदा बनाने की रेसिपी। यहाँ पर मैं आपको ज़रदा बनाने के कुछ टिप्स दूँगी, कुछ ट्रिक्स दूँगी, जिनको अगर आप फॉलो करके ज़रदा बनाएंगे तो आपका ज़रदा एकदम परफेक्ट बनेगा। अक्सर जब हम ज़रदा बनाते हैं तो हमें कभी-कभी कंप्लेन मिलती है कि हमारे Zarde Ke Chawal अकड़ गए हैं। तो यहाँ पर जब आप इस रेसिपी को फॉलो करेंगे तो आपकी ये कंप्लेन भी दूर होने वाली है। तो चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। ज़रदा बनाने के लिए मैं इस्तेमाल कर रही हूँ यहाँ पर 2 cup चावल। मैं यहाँ पर sella rice का इस्तेमाल कर रही हूँ। ज़रदा जो है वो sella चावल में ही बनता है, golden rice में ही बनता है। आप इनको नॉर्मल बासमती चावलों में बनाएंगे तो फिर जो Zarde के जो चावल होते हैं ना वो टूट जाते हैं। तो हमेशा जब भी आप ज़रदा बनाने का इरादा करें तो sella rice ज़रूर मंगवाएं। और इन चावलों को 1.5 से 2 घंटा भिगोना ज़रूरी होता है। नॉर्मल टैप वाटर में आप इसको अच्छी तरह से वॉश करिए और 1.5 से 2 घंटा इसको अच्छी तरह से भिगो लीजिए। उसके बाद ही हमें इसके दूसरे स्टेप की तरफ जाना है। तो अच्छे पानी में इसको भिगोइएगा ताकि अच्छे से भीग जाएं और उसके बाद हम इसकी कुकिंग की तैयारी करेंगे। ज़रदा बनाने के लिए मैं देसी घी का इस्तेमाल करूँगी क्योंकि देसी घी में ज़रदे का टेस्ट ज़्यादा अच्छा आता है। मैं यहाँ पर Ashtavinayak A2 cow ghee का इस्तेमाल कर रही हूँ। इस ब्रांड को मैं काफ़ी टाइम से इस्तेमाल कर रही हूँ और ये बहुत अच्छा है। अगर आप भी Ashtavinayak A2 cow ghee से जायकेदार खाना बनाना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हुए लिंक से आप इसको ख़रीद सकते हैं। इस घी के इस्तेमाल से खाना बहुत लजीज बनता है, जायकेदार बनता है और बहुत खुशबूदार बनता है। तो अभी हमें यहाँ पर हाफ़ cup ghee ले लेना है। तकरीबन 120 से 125 ग्राम के करीब हम घी लेंगे। कोशिश करेगा जब भी आप ज़रदा बनाएं तो देसी घी का इस्तेमाल करें, ज़रदे का टेस्ट दुगना हो जाता है। इधर हम चावल की क्वांटिटी का 4 गुना ज़्यादा पानी लेंगे। तो मैंने यहाँ पर 2 लीटर के करीब पानी लिया हुआ है। इसको हमें उबलने के लिए रख देना है। गैस की फ्लेम को मैंने ऑन कर दिया है, हाई फ्लेम पर इसको उबलने के लिए रख दिया है। और आधा teaspoon red orange food colour लेंगे या फिर वो food color जो कि आप ज़रदे में यूज़ करते हो उसका इस्तेमाल आप कर सकते हैं। और इसको थोड़े से पानी में घोल लेंगे ताकि इस food color में गुठलियाँ ना आएँ, लम्स ना बने। और इसको हम डाल देंगे इस पानी के अंदर और इसको मिला देंगे। और अब मैं इसमें डाल रही हूँ 1 tbsp kewra water। ये फूड एसेंस है, इससे खाने में बहुत अच्छी खुशबू आती है, बहुत अच्छी फ्रेगरेंस आती है। तो अगर आप फूड एसेंस का यूज़ करते हैं अपने खानों में तो आप kewra water ज़रूर डालिएगा ज़रदे के अंदर। तो 1 tbsp के करीब मैं इसमें kewra water डाल रही हूँ। और अब हम इसको हाई फ्लेम पर उबलने देंगे। जब इसमें हाई फ्लेम पर एक उबाल आ जाएगा तब हमें इसमें ऐड करने हैं अपने भीगे हुए चावल।
तो ये जो चावल हमारे डेढ़ से दो घंटे पहले हमने भीगने के लिए रख दिए थे, अच्छी तरह से भीगे हुए हैं, ये इसमें डाल देंगे। और अब हमें इसको पकने के लिए रख देना है और चावलों को हमें हंड्रेड परसेंट पका लेना है। एकदम सौ फ़ीसदी आपको चावल पकाने हैं, बिल्कुल भी चावलों में कच्चापन नहीं होना चाहिए। अक्सर जब हम बिरयानी बनाते हैं तो चावलों में थोड़ा सा कच्चापन रखते हैं, तो क्योंकि हम उसको बाद में दम करते हैं, लेकिन यहाँ पर हमें इसको बाद में दम करना है, लेकिन हंड्रेड परसेंट पके हुए चावलों के साथ। तो आप देख सकते हैं तकरीबन नौ से दस मिनट हाई फ्लेम पर मैंने इसको पकाया है और चावल एकदम अच्छे से पक गए हैं। तो जब आप इनको इस तरह से हाथों से दबाएं और ये बिल्कुल अच्छे से मसल जाएं तो समझ लीजिए आपके चावल हंड्रेड परसेंट कुक हैं। अब हम इसको छान लेंगे और एक साइड में रख देंगे। एक चौथाई कप के करीब पानी जो है आप चाहें तो सेव करके भी रख सकते हैं, या फिर आप नॉर्मल पानी जो टैप का पानी होता है उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो चाहे तो इसी पानी को रख लीजिएगा या फिर नॉर्मल पानी यूज़ कर लीजिएगा। बाद में थोड़ा सा दम के टाइम हमें यूज़ करना होगा इसको।
इधर हम थोड़े से ड्राई फ्रूट्स फ्राई करेंगे। तो जो घी हमने लिया हुआ है उसी में से हम ले लेंगे एक टेबल स्पून के करीब घी।
अब हम डालेंगे इसमें कुछ ड्राई फ्रूट्स। तो मैं डाल रही हूँ इसमें नारियल और काजू, पिस्ता और किशमिश और बादाम। जो भी ड्राई फ्रूट्स आपके पास अवेलेबल हैं उनका इस्तेमाल आप कर सकते हैं और जितनी क्वांटिटी में आप चाहें उतना इस्तेमाल कर सकते हैं। ज़्यादा यूज़ करना चाहते हैं तो ज़्यादा कर सकते हैं, कम यूज़ करना चाहते हैं तो कम कर सकते हैं। इसको हमें बस हल्का सा फ्राई करना है, इसका कलर नहीं बदलना है, बस हल्का सा इसको फ्राई करेंगे और बस अब हमें इसको निकाल लेना है और एक साइड में रख देना है।
इधर हम एक पैन ले लेंगे और इसमें बाकी का बचा हुआ सारा घी डाल देंगे और जब घी हमारा गर्म हो जाएगा हम इसमें डाल देंगे चार से पाँच लौंग। अगर आपके पास छोटी इलायची अवेलेबल है तो दो तीन छोटी इलायची भी आप इस पॉइंट पर डाल सकते हैं। और अब हम डाल देंगे इसमें दो कप शक्कर, जिसका वेट है तकरीबन 400 ग्राम। जितने आपको चावल लेने हैं उसी वेट की उतनी ही बराबर आपको शक्कर लेनी है। तो 400 ग्राम मैंने चावल लिए थे, 400 ग्राम ही मैं इसमें शक्कर डाल रही हूँ। शक्कर की एक परत आपको इस तरह से बिछा देनी है। अब मैं यहाँ पर आपको जो टिप्स दूंगी उनको आपको बहुत ध्यान से फॉलो करना है। पूरी शक्कर बिछाने के बाद आपको इसके ऊपर डाल देना है सारे चावल, जितने भी आपके चावल हैं उनको आपको शक्कर के ऊपर डाल देना है और इसको बिल्कुल भी मिक्स नहीं करना है। गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो कर दीजिएगा इस टाइम पर, बिल्कुल धीमी आंच पर हमें शक्कर को मेल्ट कर लेना है। तो इस पॉइंट पर गैस की फ्लेम बिल्कुल लो है, सारे चावल मैंने इसमें डाल दिए हैं। अब हमें इसमें एक चौथाई कप के करीब पानी डाल देना है। तो वो पानी जो कि आपने चावलों से निकाला है, या तो आप वो डाल सकते हैं या फिर नॉर्मल पानी भी आप डाल सकते हैं। अब हम इसको कवर कर देंगे और धीमी आंच पर हमें शक्कर को मेल्ट होने देना है। आपको इस बात का ध्यान रखना है, चावलों के साथ शक्कर को आपको मिक्स नहीं करना है। अगर शुरू में ही आप चावल और शक्कर मिक्स कर देंगे तो फिर आपके चावल अकड़ जाएंगे। ये की पॉइंट है, जब भी आप zarda बनाएं शक्कर को नीचे धीमे धीमे से मेल्ट होने दें और चावल आप ऊपर रख दें।
जब शक्कर मेल्ट हो जाए और इसका ये जो पानी हमें दिख रहा है, ये देखिए सात से आठ मिनट में ये पानी रिलीज़ कर देगी। इस पानी को अब हमें गैस की फ्लेम को हाई करके ड्राई कर लेना है। तो बस आहिस्ता से सेंटर में चम्मच डालकर देख लीजिएगा पानी ड्राई हुआ है या नहीं। आपको चावलों को मिक्स नहीं करना है, इस बात का ध्यान रखिएगा। अगर आपने चावलों को इस टाइम इस पानी के साथ मिक्स कर दिया तो डेफिनेटली आपके जो zarde ke chawal हैं वो अकड़ जाएंगे। तो इस बात का बस ध्यान रखिएगा। हाई फ्लेम पर शक्कर के पानी को ड्राई होने दीजिएगा, लेकिन बग़ैर चम्मच चलाए। बीच बीच में आहिस्ता से सेंटर में चम्मच डालकर देख लीजिएगा पानी ड्राई हुआ है या नहीं। तो अभी भी आप देख सकते हैं थोड़ा सा पानी बाकी है, तो मैं इसको भी ड्राई करूँगी। टोटल दस से बारह मिनट लग सकते हैं आपको इस पानी को ड्राई करने में। दस से बारह मिनट के बाद हम इसको फिर से चेक कर लेंगे और ये देखिए अब इसका पानी ड्राई हो चुका है, ऑलमोस्ट इसका पानी ड्राई हो चुका है। अब हमें चावलों को हल्के हल्के हाथों से शक्कर के साथ मिक्स कर देना है। तो यहाँ पर अच्छी तरह से चावलों को मैंने ऊपर नीचे कर लिया है, मिक्स कर दिया है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं बिल्कुल भी अब इसमें पानी बाकी नहीं रहा है। ये देखिए आप इसका बॉटम चेक कर सकते हैं, बिल्कुल भी पानी नहीं है। शक्कर और चावल अच्छी तरह से मिक्स हो चुके हैं, लेकिन यहाँ पर हमारे चावल एकदम परफेक्ट हैं, बिल्कुल भी अकड़े नहीं हैं। तो अब हमने जो ड्राई फ्रूट्स फ्राई करे थे वो हमें इसमें डाल देने हैं। तो हम बस थोड़े से बचा लेंगे गार्निशिंग के लिए, सभी इसमें डाल देंगे। और ये मैं तकरीबन हाफ़ कप यानी कि सौ ग्राम के करीब इसमें डाल रही हूँ khoya, जिसको कि मावा भी बोलते हैं। ये ऑप्शनल है, अगर आपको आसानी से मिल रहा है तो डाल लीजिएगा, वरना आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। tutti frutti मैं इसमें डाल रही हूँ, लाल और हरी। ये सब चीज़ें ऑप्शनल हैं, ज़रदा आपका ऑलरेडी तैयार हो चुका है, लेकिन ये सब डालेंगे तो टेस्ट और इन्हेंस हो जाएगा, नहीं डालेंगे तब भी चलेगा। शानदार आपका ज़रदा बन चुका है। तो बस हल्का हल्का सा इसको मिलाएंगे और अब इसको फिर से कवर कर देंगे और बस पाँच मिनट के लिए धीमी आंच पर इसको और दम कर लेंगे। तो अभी मैं इसकी लिड लगा देती हूँ और बिल्कुल धीमी आंच पर पाँच से छः मिनट के लिए इसको दम कर लेती हूँ। उसके बाद मैं आपको इसके रिजल्ट्स दिखाती हूँ। पाँच मिनट के बाद हम इसको चेक कर लेंगे और ये लीजिए, अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही शानदार हमारा ज़रदा बनकर तैयार है, जिसमें किसी भी तरह की कोई भी खामी नहीं है, बिल्कुल परफेक्ट बनकर तैयार हुआ है। आप जिसको भी इसको सर्व करेंगे बस आपकी वाहवाही होना लाज़मी है, सबको बहुत पसंद आने वाला है। तो ज़रूर से इस मेथड से आप ये ज़रदा बनाइए और मुझको अपनी फ़ीडबैक दीजिए आपका ज़रदा कैसा बना। चावल भी आप इसके देख सकते हैं कितने परफेक्ट हैं, बिल्कुल खिले खिले हैं और बिल्कुल भी अकड़े नहीं हैं। बहुत अच्छा ज़रदा बनता है जब हम इसको इस मेथड से बनाते हैं। तो आइए अब हम ज़रदा सर्व भी कर लेते हैं। तो आप इस ज़रदे को किसी भी फेस्टिवल पर, किसी भी घर में कोई दावत वगैरह है या आपको कुछ ख़ास बनाने का मन है, मीठा बनाने का मन है, तो इसको आप बना सकते हैं। इस ज़रदे के आगे बावर्ची के बनाए हुए ज़रदे फ़ेल होंगे, क्योंकि एक तो आपने इसको अपने हाथों से बनाया होगा, ढेर सारा प्यार उंडेला होगा इसको बनाने में और बहुत हाइजीनिक तरीके से बनाया होगा।
उम्मीद करती हूँ आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। ज़रूर से ट्राई करिए और फीडबैक दीजिए। रेसिपी अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक करिएगा, फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर ज़रूर करिएगा। चैनल पर पहली बार आए तो मेरे आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है, बिना सब्सक्राइब किए मत जाइएगा और मेरे फेसबुक पेज और इंस्टाग्राम पेज को भी फॉलो करिएगा, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट बॉक्स में दिया हुआ है। वीडियो देखने का शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।